हेलो दोस्तों, technical guideline में एक बार फिर से आपका स्वागत है। दोस्तों, अगर आप भी जियो का सिम यूज़ करते हैं और भविष्य में कभी आपको अपने नंबर से की गई call details की जानकारी चाहिए तो ये वीडियो आपके लिए बहुत काम की होने वाली है। इस वीडियो में आप जानेंगे कि अपने jio sim की call details को बड़े ही आसानी से कैसे निकाल सकते हैं। तो बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो में और वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखते रहिए। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे ये जो सब्सक्राइब बटन है इस पर आप अभी तुरंत क्लिक कीजिए। इसके बाद इस बेल आइकन पर क्लिक कीजिए और ऊपर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर लीजिए। इससे आपको इस चैनल पे आने वाले हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाएगी और आप हर नए वीडियो को सबसे पहले देख सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आपको प्ले स्टोर से my jio app को इंस्टॉल कर लेना पड़ेगा। आप प्ले स्टोर से ऊपर सर्च बॉक्स में टाइप करके सर्च कर लीजिएगा माई जियो और इस एप्लीकेशन को आप इंस्टॉल कर लीजिएगा। बहुत लोगों बहुत लोग ऐसे हैं जो कि पहले से इसे इंस्टॉल करके रखते हैं क्योंकि रिचार्ज वगैरह करने में सुविधा होती है। तो आप इसे इंस्टॉल कर लीजिएगा और इसे ओपन कीजिएगा। तो मैंने इसे इंस्टॉल कर लिया है पहले से, काफ़ी दिनों से मैं इसे यूज़ कर रहा हूँ। मुझे यहाँ पे अपडेट करने के लिए बोल रहा है, फ़िलहाल मैं इसे अपडेट नहीं कर रहा हूँ और मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको अपना नंबर दिखेगा और आप कौन सा प्लान यूज़ कर रहे हैं वो यहाँ पर नीचे दिखेगा और यहाँ नीचे देखिए डेटा बैलेंस दिखेगा। तो यहाँ से आप ये जो एरो है इस पर क्लिक करके भी आप अपना स्टेटमेंट को चेक कर सकते हैं, लेकिन बेटर होगा आप लेफ़्ट साइड में यहाँ पे जो तीन लाइन है ये मेन्यू का आइकन है, आप इस पर क्लिक कीजिएगा। और क्लिक करने के बाद अगर डायरेक्टली ये वाला ऑप्शन नहीं ओपन होता है तो आप सबसे फर्स्ट ऑप्शन जो है mobile का, आप इस पर क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद नीचे देखिए एक ऑप्शन है माई यूसेज, आप इसे क्लिक कीजिएगा। जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पे देखिए चार ऑप्शंस दिखेंगे, डेटा, कॉल्स, एसएमएस, वाईफाई। तो इसमें से आपको कॉल्स पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे कुछ call details आपको दिखेंगे, लेकिन आप और ज़्यादा डिटेल्स में अगर देखना चाहते हैं तो आप इसे जस्ट नीचे स्क्रॉल कीजिएगा। तो नीचे देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा, do you want to view detailed usage statement, तो आपको इस पर टैप करना है। अब देखिए यहाँ पे टैप करने के बाद आपको एक ड्यूरेशन रेंज सेलेक्ट करना है, मतलब कितने दिनों के, कितने दिनों का आप स्टेटमेंट देखना चाहते हैं। यहाँ ऊपर देखिए एक चीज़ क्लियरली लिखा हुआ है कि statement can be generated for last 180 days from and two dates, two dates can be maximum 30 days apart. मतलब आप मैक्सिमम 180 दिन का स्टेटमेंट देख सकते हैं, उससे पहले का स्टेटमेंट आपको नहीं मिलेगा। और एक बार में आप 30 दिन का ही स्टेटमेंट देख सकते हैं। तो यहाँ से आपको डेट रेंज सेलेक्ट कर लेना पड़ेगा। और यहाँ देखिए नीचे तीन ऑप्शन दिया हुआ है, व्यू स्टेटमेंट, ईमेल स्टेटमेंट और डाउनलोड स्टेटमेंट। अगर आप सिर्फ देखना चाहते हैं तो फर्स्ट वाला ऑप्शन पे सिलेक्ट कीजिएगा, और अगर आप ईमेल करवाना चाहते हैं तो सेकंड वाला ऑप्शन, और अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो ये थर्ड वाला ऑप्शन को सिलेक्ट कीजिएगा। तो चलिए मैं यहाँ पे एक डेट सिलेक्ट कर लेता हूँ। आप जैसे ही क्लिक करेंगे कैलेंडर ओपन होगा। आप यहाँ से, यहाँ से आप मंथ चेंज कर सकते हैं। तो चलिए मैं 30 दिन का एक लमसम सिलेक्ट कर लेता हूँ डेट और ओके करता हूँ, और बस आपको यहाँ पे सबमिट पर क्लिक करना है। दोस्तों जैसे ही सबमिट करेंगे यहाँ पे आपको my bill option by default select रहेगा और आपका ये एड्रेस, आपका jio number, अकाउंट नंबर वगैरह दिखेगा। ये देखिए थर्ड ऑप्शन है यूजेस चार्जेस, इस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे देखिए फिर से तीन ऑप्शंस मिल जाएंगे, आपको वॉइस पर क्लिक करना है। वॉइस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए to know more about voice uses click here, इस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे देखिए आपको डिटेल इन्फॉर्मेशन मिल जाएंगे, आपने कब कब किस नंबर पे कॉल किया है। ये देखिए यहाँ पे local on net off net call details है। आप इसके थोड़ा नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे देखिए एसटीडी का भी डिटेल्स आपको मिल जाएंगे और टोटल कितना कॉल हुआ है ये भी आपको दिख जाएगा और इधर आपको ड्यूरेशंस भी दिख जाएंगे। अगर आप इसका डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो यहाँ पे देखिए किसी भी नंबर का ये जो डाउन एरो है इस पर क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे देख सकते हैं 28 सेकंड इसमें बात हुआ है। इसी तरह आप किसी भी नंबर का डिटेल्स यहाँ से निकाल सकते हैं कि कौन से नंबर पे आपने कितने मिनट बात किया है। इसके अलावा अगर आप ये भी जानना चाहते हैं कि आपका इंटरनेट का डेटा कब आपने कितना एमबी यूज़ किया है तो ये फर्स्ट वाला ऑप्शन में आप क्लिक करके जान सकते हैं। सेम प्रोसेस है, आप यहाँ पर क्लिक कीजिएगा तो डिटेल्ड में आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। ये देखिए यहाँ पे इतना एमबी टोटल यूज़ हुआ है ये यहाँ पे डेट दिखा रहा है। तो दोस्तों इस तरह से आप अपने jio number की call details को देख सकते हैं कभी भी। और आपको बता दूं कि इसमें आपको सिर्फ आउटगोइंग कॉल्स ही दिखेंगे, इनकमिंग कॉल्स का रिकॉर्ड आपको यहाँ पे नहीं मिलेगा। तो उम्मीद करता हूँ ये छोटा सा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और दूसरों को भी शेयर कीजिएगा। और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक कर लीजिए, ताकि आपको आने वाले सभी नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो मिलते हैं इसी तरह के एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।